Hello students, welcome to Faisal Concepts. Students, आज की वीडियो में जो हम टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है threats and attacks. अब चूंकि बात हम information security की कर रहे हैं तो जहां पर इंफॉर्मेशन है वहां पर security का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। हमने अपनी इंफॉर्मेशन को सिक्योर भी करना है कि उसमें अगर कोई थ्रेट ना हो, अगर थ्रेट होगा तो उस पर अटैक भी लॉन्च हो सकता है, उसमें कोई vulnerability ना हो, अगर vulnerability होगी तो हमारे सिस्टम जो है वो एक्सप्लॉइट भी हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं हमारी information security के अंदर। तो चलिए हम सबसे पहले डिस्कस करते हैं कि हमारे पास ये जो डिफरेंट टर्म्स हमने अभी डिस्कस किए ये होती क्या हैं असल में। हमारे पास जो नंबर वन है that is threat. अब अ पोटेंशियल रिस्क, अब आप लेट सपोज आपकी कोई ऑर्गेनाइजेशन है, कंपनी है, कोई आपका सिस्टम है, उसका कोई ना कोई आपका जो रिस्क उसमें मौजूद है, आपका उसमें कोई ना कोई वीकनेस मौजूद है कि आपके जो एसेट्स हैं उसकी वैल्यू आपकी लॉस हो सकती है, उसकी वैल्यू आपकी कॉम्प्रोमाइज़ हो सकती है। नेक्स्ट आपके पास आ जाता है अटैक। अब अगर उसमें रिस्क मौजूद है, कोई vulnerability मौजूद है, कोई वीकनेस मौजूद है, तो जो बंदा जिसको आपके इंफॉर्मेशन में इंटरेस्ट है और वो चाहता है कि आपके सिस्टम और इंफॉर्मेशन को कॉम्प्रोमाइज़ करे, तो वो उस पर अटैक लॉन्च करेगा, जहां पर आपकी वो इंफॉर्मेशन को या सिस्टम को डैमेज कर सकता है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं एक्सप्लॉइट की। अब एक्सप्लॉइट कोई ऐसी टेक्निक होगी जिसके थ्रू वो आपके सिस्टम को या इंफॉर्मेशन को कॉम्प्रोमाइज़ करेगा। नेक्स्ट आ जाता है हमारे पास vulnerability. Vulnerability हमारे पास कोई ऐसी वीकनेस जो हमारे सिस्टम के अंदर मौजूद है या हमारे एसेट के अंदर मौजूद है, जिसको यूज़ करते हुए हैकर या अटैकर जो है अटैक लॉन्च करेगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं जो हमारी information security के अंदर मौजूद होती हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। तो हर एक ऑर्गेनाइजेशन को या आप अगर ख़ुद एज इंडिविजुअल कोई आपकी इंफॉर्मेशन या सिस्टम है तो आपको इन चीज़ों के बारे में पता होना चाहिए कि आप किस तरह से अपनी डाटा और इंफॉर्मेशन या सिस्टम को सिक्योर कर सकते हैं। अब हम देखें कि जैसे ही हम आगे की तरफ जा रहे हैं, इंटरनेट का दौर है, हर कोई बंदा चाहता है कि मैं इंटरनेट से कनेक्ट हूँ, राइट। यहाँ पर देखें कि आप यहाँ पर नॉर्थ अमेरिका, अफ्रीका और एंटार्क्टिका, हर जगह पर आप देखें, मिडल ईस्ट, एशिया, अमेरिका, जहाँ देखेंगे वहाँ पर इंटरनेट यूज़ हो रहा है। कोई ऐसी जगह नहीं है जहाँ पर इंटरनेट यूज़ नहीं हो रहा। हर बंदा चाह रहा है कि मैं भी इंटरनेट की दुनिया पर आऊँ, वहाँ पर मैं इंटरनेट की दुनिया पे सर्फ करूँ, तो हर बंदा इंटरनेट पे आना चाहता है। लेकिन जिस जिस तरह से टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल और इंटरनेट पर ट्रैफिक बढ़ती जा रही है, उसके साथ साथ डिफरेंट security के जो threats और रिस्क हैं वो भी इंक्रीज़ होते जा रहे हैं। और जितना हम अपने सिस्टम को सिक्योर कर रहे हैं उसके साथ साथ जो हैकर्स या अटैकर्स की जो तादाद है वो भी बढ़ती जा रही है। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि threats और attacks के जो हैं हमारे पास कौन-कौन सी कैटेगरीज हो सकती हैं। सबसे पहले अगर हम threats की बात करें तो हमारे अगर कोई इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी या इंफॉर्मेशन कॉम्प्रोमाइज़ हो जाती है तो ये हमारी थ्रेट के अंदर आ जाती है। Deviations in the equality of service, इसमें हमारे पास जो इंटरनेट सर्विसेज जो प्रोवाइड कर रहे हैं उसके अंदर हमारे पास आई एस पीज़ आ जाते हैं, राइट। तो अगर हमारी क्वालिटी ऑफ सर्विस में अगर कोई थ्रेट मौजूद है तो अटैक लॉन्च वो कर सकता है हमारी I S P के ऊपर, पावर के ऊपर, और या wireless access network services problem जो हमारे अंदर आ जाते हैं वो जो है उसके ऊपर कर सकता है अटैक लॉन्च। दूसरा अगर थ्रेट है एस्पॉइनेज और ट्रेसपास, अगर वो हमारे सिस्टम में कोई ऐसी vulnerability मौजूद है कि उसको ईज़िली उसमें कोई ना कोई भी बंदा जो है उसको एक्सेस कर सकता है, तो क्या होगा कि अनऑथराइज्ड एक्सेस और डाटा कलेक्शन, तो अनऑथराइज्ड बंदा आएगा, सिस्टम को ट्रेसपास करेगा और जो है हमारी डाटा को उड़ा ले जाएगा। फोर्सेस ऑफ नेचर, अब फोर्सेस ऑफ नेचर से हमारा डाटा किस तरह से जो है डिस्ट्रॉय हो सकता है। लेट सपोज कोई फायर लग जाती है और फ्लड्स, अर्थक्वेक, लाइटनिंग, इस वजह से हमारा सिस्टम जो है वो क्रैश कर सकता है। तो आपने क्या करना है कि अपने डाटा इंफॉर्मेशन का एक बैकअप भी रखना है एक इंक्रिप्टेड ड्राइव में, राइट। ह्यूमन एरर और फेलियर, एक्सीडेंट्स और एम्प्लॉय मिस्टेक्स की वजह से जो है आपके अटैक जो की वजह से जो है आपका इंफॉर्मेशन या डाटा डैमेज हो सकता है। इंफॉर्मेशन एक्सटॉर्शन, इसका मतलब ये है कि अब एक अटैकर आया, हैकर, उसने आपके डाटा को तो कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया, लेकिन अब आपको वो ब्लैकमेल करेगा कि यार मुझे इतने पैसे दो तो मैं आपको जो है ना वापस आपके सिस्टम पे एक्सेस दे दूंगा या आपकी इंफॉर्मेशन आपको वापस कर दूंगा, उसको लीक नहीं करूंगा। तो ये आपकी आ जाती है इंफॉर्मेशन एक्सटॉर्शन। आगे देखें तो ये सारे आपके अंदर threats और attacks मौजूद हैं। Software attacks, technical hardware failures, technical software failures, technological obsolescence, theft, ये सारी चीज़ें आपकी आ जाती हैं threats और attacks की जो डिफरेंट एग्जाम्पल जो उसके ऊपर लॉन्च हो सकते हैं। तो ये टेबल आपने इसको स्टडी कर लेने हैं सिर्फ अंडरस्टैंडिंग के लिए कि अगर ये वाला थ्रेट आपके सिस्टम या ऑर्गेनाइजेशन के अंदर मौजूद है तो किस किस्म के अटैक उसके ऊपर लॉन्च हो सकते हैं।
अब कहते हैं हम आ जाते हैं वन बाय वन हम threats को डिस्कस करते हैं। Number one is compromises to intellectual property, right. अब लेट्स सपोज अगर आपकी कोई, आपका कोई सिस्टम है और कोई उसको हैक कर लेता है और उसकी ओनरशिप, ओनरशिप जो है वो आपसे ले लेता है, तो आपकी जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है वो कॉम्प्रोमाइज़ हो गई है, राइट। अब उसके अंदर आप जितने सॉफ्टवेयर्स यूज़ कर रहे हैं, जितना आपका डाटा उसमें है, वो सारे का सारा उसने कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया है। तो आपकी जो प्रॉपर्टी थी उसकी ओनरशिप आपसे अब ख़त्म हो गई है और जिसके पास अब वो डाटा गया है या सिस्टम का कंट्रोल है वही उसको कंट्रोल करेगा, आपसे उसकी ओनरशिप ख़त्म हो गई। तो ये है compromises to intellectual property. Deviations in the quality of service. अगर क्वालिटी ऑफ सर्विस में आपके पास कोई डिस्क्रिपेंसीज या इरेगुलरिटीज़ आ जाती हैं तो उसके ऊपर किस किस्म के जो हैं वो attacks जो हैं वो लॉन्च कर सकता है या किस किस्म के इश्यूज़ का सामना करना पड़ सकता है आपको अगर क्वालिटी ऑफ सर्विस में इश्यूज़ आते हैं। उसमें आ सकता है कि अब कि अगर इंटरनेट सर्विस में कोई इशू है, कम्युनिकेशन या पावर इरेगुलरिटीज़ उसमें आ जाती हैं, तो तब क्या करेगा कि इंटरनेट सर्विसेज में अगर इश्यूज़ हैं उसमें आ जाता है कि इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर आईएसपी जो आपकी है, अगर उसमें कोई फेलियर आ जाता है तो वहाँ पर हो सकता है कि आ, आपके इंफॉर्मेशन की अवेलेबिलिटी जो है वो आपकी बजाय किसी और को वो कर दें। तो ये आपका जो बहुत मेन रोल है वो आईएसपी के अंदर आता है, राइट। अब अगर कोई आपकी वेबसाइट है <clears throat> तो इसी तरह से उसको भी कोई और बाहर का बंदा जो है वो एक्सेस कर सकता है अगर आपकी इंटरनेट सर्विसेज प्रोवाइडर जो है उसमें अगर कोई ना कोई इशू आ जाते हैं। <clears throat> नेक्स्ट अब देखें कि अगर आपके कोई कम्युनिकेशन या अदर सर्विस प्रोवाइडर इश्यूज आ जाते हैं जिसमें आपके टेलीफोन, वाटर, वेस्ट वाटर, तो ये जो है ये सारे जो है उसके ऊपर अफेक्ट करेंगे आपकी इंफॉर्मेशन की जो कॉम्प्रोमाइज़ है उसके ऊपर काफ़ी इम्पोर्टेंट रोल होगा इसका। पावर इरेगुलरिटीज़ की वजह से क्या हो सकता है कि अब आपकी पावर कभी कम हो रही है कभी ज़्यादा हो रही है, तो उसकी वजह से भी आपकी डाटा जो है वो डिस्ट्रॉय हो सकता है या आपका जो डाटा के ऊपर कंट्रोल है वो आपसे किसी और के पास जा सकता है। तो ये आपकी एक vulnerability आ जाती है सिस्ट-, आपके जो सिस्टम है या ऑर्गेनाइजेशन है उसके अंदर। अब बात अगर हम कर लेते हैं एस्पॉइनेज या ट्रेसपास की, तो इसमें हम कहते हैं कि आपके जो इन्फॉर्मेशन है वो कोई अनऑथराइज्ड बंदा उसको एक्सेस कर लेता है। अब उसके अंदर क्या है कि वो उस डाटा को डैमेज भी कर सकता है या फिर आ, जो है ना उसको मॉडिफाई करके वहीं पर रख देगा, राइट। तो ये सारी आपकी चीज़ें आ जाती हैं एस्पॉइनेज या ट्रेसपास के अंदर। अब इसमें दो तरह के हैकर जो हैं वो एस्पॉइनेज या ट्रेसपास कर सकते हैं। नंबर वन है एक्सपर्ट हैकर्स। अब क्या है कि वो जो अपनी जो अटैक है उसको लॉन्च करने के लिए अपनी स्क्रिप्ट लिखेंगे सॉफ्टवेयर डेवलप करने के लिए, राइट, और अपना ही प्रोग्राम लिखेंगे आपके सिस्टम को एक्सप्लॉइट करने के लिए या उसको ट्रेसपास करने के लिए, राइट। तो ये काफ़ी जो है महारत रखते हैं अपनी स्किल्स में और हर अटैक के लिए ये एक नया सॉफ्टवेयर जो है वो बनाते हैं। अब अगर अनस्किल्ड हैकर्स की बात कर लेते हैं तो ये बनिस्बत के एक्सपर्ट हैकर्स के कुछ कम स्किल्ड होते हैं और ये जो है पहले से जो बने बनाए सॉफ्टवेयर्स मौजूद होते हैं उनको ही ज़्यादातर यूज़ करते हैं, नए सॉफ्टवेयर नहीं बनाते किसी भी सिस्टम को एक्सप्लॉइट करने के लिए। और जो सिस्टम वो हैक करते हैं उसको भी फुली अंडरस्टैंड नहीं करते कि भाई मैं इससे जो है ना किस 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 हद तक जो है फ़ायदा उठा सकता हूँ। तो यही आपके जो है वो पासवर्ड अटैक्स आ जाते हैं। अब अगर सिस्टम आपने हैक कर लिया है, उस पर पासवर्ड है, तो डिफरेंट पासवर्ड अटैक्स जो है वो लॉन्च करेगा, ठीक है। उस पर क्या है कि cracking, brute force, dictionary attacks, rainbow table, social engineering, तो ये कुछ अटैक्स हैं, ये आगे चल के हम डिस्कस करेंगे, सिर्फ अभी आपने जो है ना अंडरस्टैंडिंग कर लेनी है। अब नेक्स्ट अगर हम देख लेते हैं तो हमारे पास आ जाता है शोल्डर सर्फिंग। अब देखें कि अब ये बंदा बैठा हुआ है ऑर्गेनाइजेशन का, पीछे कोई बंदा एक खड़ा है। अब लेट सपोज हो सकता है ये बंदा जो है जो बैठा हुआ है अपनी फेसबुक आईडी लॉगिन कर रहा है, तो ये बंदा इसकी लॉगिन डिटेल सारी देख लेगा। और ये देखें दिस इज़ शोल्डर सर्फिंग, मतलब शोल्डर के ऊपर से नाम से ही अंडरस्टूड है कि शोल्डर की बैक से जो है ना वो सारी डिटेल्स इसकी उड़ा ले जाएगा और इसको पता भी नहीं चलेगा। तो अब देखें पासवर्ड की जो पावर है कि आप अगर पासवर्ड की लेंथ जो है, आपसे बार बार कहा जाता है कि पासवर्ड की लेंथ आपने एट करेक्टर्स की रखनी है। देखें अगर एट करेक्टर्स की रखते हैं तो क्रैक होने में कितना टाइम ले रहे हैं, one point zero one seconds. So on इस तरह से अगर सिक्सटीन की देखें तो क्रैक होने में कितना टाइम ले रहा है, six thousand six hundred seventy two point nine years. तो अगर आप अपने पासवर्ड के जो करेक्टर्स हैं वो ज़्यादा रखते हैं तो आपका जो पासवर्ड है वो स्ट्रॉन्ग है और उसको हैकर को उसको क्रैक करने में काफ़ी सारा टाइम लग जाएगा। अब अगर हम फोर्सेस ऑफ नेचर की बात कर लेते हैं जिसकी वजह से आपका जो डाटा है वो ब्रीच हो सकता है या डिस्ट्रॉय हो सकता है, उसमें फ्लड्स, अर्थक्वेक, फायर्स, ये सारी चीज़ें उसमें आ जाती हैं जिसकी वजह से आपका जो है इंफॉर्मेशन या डाटा आपका डैमेज हो सकता है, डिस्ट्रॉय हो सकता है। तो ऑर्गेनाइजेशंस को चाहिए कि वो इस हवाले से जो डिफरेंट हमारे पास सेफ्टी मेजर्स होते हैं उनकी तरफ थोड़ा सा फोकस करें ताकि इससे उनका डाटा या इंफॉर्मेशन लॉस ना हो। ह्यूमन एरर और फेलियर की वजह से भी हो सकता है कि लेट सपोज़ आपने मिस्टेकनली जो है कोई ऐसा सॉफ्टवेयर जो है डाउनलोड कर लिया है जिसमें वायरस था लेकिन वो फ्री था, आपने कहा चलो यार मैं इसको यूज़ कर लूँगा तो कोई मसला नहीं होगा, लेकिन उसमें वायरस होता है और आपकी जो इन्फॉर्मेशन है वो सारी की सारी हैक हो जाती है। या ऐसा होता है कि अनइंटेंशनली भी आपसे कोई ना कोई डाटा जो है वो डिलीट हो जाता है, तो ये भी ह्यूमन एरर या फेलियर के अंदर आ सकते हैं। अब यहाँ पर देखें कि अब कोई एम्प्लॉई है वो मिस्टेक कर रहा है कि आ, कोई ऐसा आपके पास क्लासिफाइड डाटा है, कोई कॉन्फिडेंशियल डाटा है और उसके अंदर जो है ना आप एरोनियस डाटा एंटर कर देते हो, मतलब full of errors data enter कर देते हो, तो यहाँ पर क्या होगा कि आपके डाटा की जो एक्यूरेसी थी वो तो भाई ख़त्म हो गई, राइट। तो इस तरह से क्या होता है कि आपके डाटा जो है वो अपनी ओरिजिनल जेन्युइन हालत में नहीं रहता। फेलियर टू प्रोटेक्ट इंफॉर्मेशन, मतलब कि आप अपनी इंफॉर्मेशन को ठीक तरीके से प्रोटेक्ट नहीं कर पाते, आपके जो एम्प्लॉयज़ हैं, तो ये सारे जो हैं आपके आ जाते हैं ह्यूमन एरर या फेलियर के अंदर। अब देखें कि सोशल इंजीनियरिंग का जो है वो भी आपका ह्यूमन एरर या फेलियर के अंदर आ जाता है। अब सोशल इंजीनियरिंग आपके पास क्या है कि लेट सपोज आपका कोई जान पहचान वाला या गपशप वाला है बंदा है, आप उसके साथ जाके बैठते हो, चाय शाय पीते हो, गपशप लगाते हो या स्मोकिंग वगैरह करते हो, और बाद में आप पूछते हो कि यार एक बात तो बताओ मुझे कि ये ये जो हो रहा है यहाँ पर आजकल इसका क्या सीन है। तो इस तरह से आप बातों बातों में जो इन्फॉर्मेशन निकलवाते हो ये सारी आपकी आ जाती है सोशल इंजीनियरिंग के अंदर। अब देखें कि यहाँ पर देखें कि हमारे पास देखें अब biggest threat acts of human failure, right. अब ह्यूमन फेलियर की एग्जांपल्स हमें दे रहे हैं कि यहाँ पर अब देखें ये आ, आ, कोई जो है आप जो है ना दोनों काम जो है साइड बाय साइड कर रहे हैं। अब आप ऑफिस में बैठे हुए हैं और इसकी तरफ हम ज़्यादा नहीं जाते, सिंपल वर्ड्स में आपको मैं समझाता हूँ कि आप ऑफिस में बैठे हुए हैं और आपने क्या किया कि बिना जो है दो दो काम साइड बाय साइड कर रहे हैं और बिना ध्यान दिए दोनों कामों को आप उन्हें कर रहे हैं, तो क्या होगा कि आप काम को गलत कर लेंगे और जो भी आपका ऑब्जेक्टिव था उसमें आप फेल हो जाएंगे। तो इस तरह से ह्यूमन के जो है बड़े एरर्स आ सकते हैं। अब नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है सोशल इंजीनियरिंग। अब मैंने आपको इसकी ऑलरेडी एग्जांपल दे दी है, लेकिन यहाँ पर देखें बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, people are the weakest link. किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में चाहे आपने अब बेस्ट किस्म की टेक्नोलॉजी यूज़ की है, बेस्ट किस्म की आपने जो है फायरवॉल्स यूज़ की हैं, बेस्ट किस्म के आपने इंट्रूजन डिटेक्शन सिस्टम यूज़ किए हैं, बेस्ट आपने इंट्रूजन प्रिवेंशन सिस्टम यूज़ किए हैं, बायोमेट्रिक डिवाइसेस लगाए हैं, लेकिन अगर आपके अंदर के लोगों में ही मसला हो, उनमें ही वीकनेस हो, तो आप अपनी इंफॉर्मेशन को सिक्योर नहीं कर सकते, राइट। तो अब इस तरह से आप जो है ना सोशल इंजीनियरिंग के थ्रू आप इंफॉर्मेशन को एक्सेस कर सकते हैं, कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन को। नेक्स्ट आपके पास है फिशिंग अटैक। अब फिशिंग अटैक में आप क्या कहते हो कि आप ना कहते हो कि अब लेट सपोज फेसबुक पे डिफरेंट हम फेक आईडीज़ बना लेता है कोई और कहता है कि मैं फ़लाँ बंदा हूँ, हालांकि आप होते कोई और हैं। तो अब आपको जो है ना वो कोई ना कोई इन्फॉर्मेशन दे देता है, कोई ना कोई अगर आप कुछ पूछते हैं तो आपको बता देता है। तो ये आपके आ जाते हैं फिशिंग अटैक्स के ऊपर। अब देखें कि यहाँ पर लेट सपोज हम किसी को मैसेज भेजते हैं और हम कहते हैं कि भाई मैं फ़लाँ किसी ऑर्गेनाइजेशन से हूँ, फ़लाँ किसी इंस्टीट्यूशन से हूँ, तो आप ना मुझे ये इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर दें या आप इस पे जो है ना लॉगिन कर दें। तो आप जैसे ही लॉगिन करेंगे तो आपकी सारी जो लॉगिन डिटेल्स हैं, क्रेडेंशियल्स हैं, वो सारी उसके पास चली जाएंगी। तो ये आपके पास फिशिंग अटैक में आ जाता है। अब लेट सपोज़ अब देखें कि कहीं ना कहीं आप किसी यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं, वहाँ की कोई फेक, उसी नाम से कोई फेक वेबसाइट बना देता है सेम नेम से, तो आप जहाँ आप आप अपना रिज़ल्ट चेक करना चाहते हैं तो आप जैसे यहाँ पर लॉगिन आईडी लिखेंगे और पासवर्ड एंटर करेंगे तो सारा जो आपका लॉगिन क्रेडेंशियल्स हैं वो सारा उसके पास चला जाएगा जो भी इस फेक वेबसाइट का ओनर है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं इंफॉर्मेशन एक्सटॉर्शन की। अब अगर अटैकर ने आपकी इंफॉर्मेशन या सिस्टम को कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया है, राइट, तो अब फिर आपको वो कहेगा कि आप ना मुझे कोई ना कोई आपसे डिमांड करेगा कि मुझे इतने पैसे दे दो तो मैं आपकी इंफॉर्मेशन लीक नहीं करूँगा, या आपको इस सिस्टम पे या इस इंफॉर्मेशन पे आपको मैं दोबारा वापस एक्सेस दे दूँगा। या ऐसा भी हो सकता है कि आप उसके पास आपके क्रेडिट कार्ड के डिटेल्स हैं तो आपको कहता है कि आप मुझे जो है ना इतने पैसे भेज दो तो मैं आपकी जो डिटेल्स हैं वो आपको वापस कर दूँगा। तो ये सारी चीज़ें हमारे पास आ जाती हैं इंफॉर्मेशन एक्सटॉर्शन के अंदर। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है सैबोटेज और वेंडलिज्म। अब इसमें देखें कि सैबोटेज आपके, आप अगर लेट सपोज आपका जो डाटा है वो अगर कॉम्प्रोमाइज़ हो गया है तो ये आपका आ जाता है आ, कि अब वो कुछ ऐसा होता है कि कुछ हैकर्स होते हैं कि अब आपके साथ वो डील कर लेते हैं, लेकिन कुछ हैकर्स होते हैं कि वो अपने पास भी डाटा नहीं रखते, उसको डायरेक्टली कॉम्प्रोमाइज़ करने के बाद डायरेक्टली उसको जो है ना डिस्ट्रॉय कर देते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपकी आ जाती हैं सैबोटेज और वेंडलिज्म के ऊपर। अब बात अगर कर लेते हैं हम डिफरेंट सॉफ्टवेयर अटैक्स की, तो अगर सॉफ्टवेयर अटैक्स की बात कर लेते हैं तो कोई लेट सपोज आपके पास कोई मलेशियस सॉफ्टवेयर है, कोई मालवेयर को यूज़ करके जो है ना किसी भी इंफॉर्मेशन को या सिस्टम को एक्सेस करता है तो ये आपके पास सॉफ्टवेयर अटैक आ जाता है, राइट। नेक्स्ट हमारे पास सॉफ्टवेयर अटैक में देखें कि डिफरेंट टाइप्स ऑफ अटैक्स हमारे पास आ जाते हैं। मालवेयर अटैक्स जिसमें अब कोई मलिशियस कोड होता है और डिफरेंट हम एग्जीक्यूशन करते हैं वायरसेस की, वॉर्म्स की, ट्रोजन हॉर्सेस की, एक्टिव वेब स्क्रिप्ट्स की, राइट। तो यहाँ पर अगर हम वायरस की बात कर लेते हैं तो लेट सपोज अगर आप कोई सॉफ्टवेयर डाउनलोड करते हैं उसके साथ कोई ना कोई उसके जो मेन कोड है उसमें कोई छोटा सा कोड होगा तो वो उसके अंदर वायरस होगा। जैसे ही आप वो डाउनलोड करेंगे तो आपके जो है उसको कंप्यूटर को या सिस्टम को वो ईजीली एक्सेस कर लेगा। लेट सपोज अब नेक्स्ट है कि वॉर्म्स की बात कर लेते हैं तो वॉर्म्स जो है बहुत डेंजरस किस्म का एक मालवेयर होता है जिसमें ये होता है कि जैसे ही आपके सिस्टम में वो आ गया तो वो इतनी तेज़ी से ख़ुद को रेप्लिकेट करता है कि अगर एक भी वॉर्म आ गया है तो वो विद इन मिनट्स आपके जो सिस्टम में हज़ारों कॉपीज़ बना लेता है और आपकी जो सारी इन्फॉर्मेशन है उसको डिस्ट्रॉय कर सकता है। ट्रोजन हॉर्सेस की बात अगर हम कर लेते हैं तो इसमें यही है कि मालवेयर जो है वो डिसगाइज्ड फॉर्म में होता है। अब लेट सपोज़ आप अगर व्हाट्सएप बिजनेस डाउनलोड करना चाहते हैं तो वहाँ पर आपको काफ़ी सारे व्हाट्सएप बिजनेसेस की ऐप्स शो रही होती हैं। तो अब कोई एक ऐसा सॉफ्टवेयर जो मालवेयर है तो वो नज़र तो आपको व्हाट्सएप बिजनेस ही आ रहा है, लेकिन हो सकता है कि उसके अंदर जो है डिफरेंट किस्म के वायरसेस या जो है कोई ऐसा मलिशियस किस्म की चीज़ हो कि जैसे ही आप डाउनलोड करते हैं तो आपका सिस्टम क्रैश कर जाए या आपका सिस्टम कॉम्प्रोमाइज़ हो जाए। नेक्स्ट अगर हम बात कर लेते हैं, नेक्स्ट हमारे पास आ जाते हैं बैक डोर कि अब देखें, अब हमेशा से अब अगर हम रियल लाइफ की भी बात कर लें तो चोर जो होता है वो हमेशा पीछे के दरवाजे से अटैक करता है। तो यहाँ पर भी आप देखें कि आपका जो सिस्टम है उसमें जो अटैकर है, हैकर है, वो एंटर भी बैक डोर से होगा, कोई vulnerabilities वो तलाश करेगा तो वहाँ से वो सिस्टम को एक्सेस करेगा। नेक्स्ट है कि डिनाइल ऑफ सर्विस, राइट। अब ऐसा होता है कि अब कोई वेबसाइट है, अटैकर क्या करेगा कि वहाँ पर मल्टीपल जो है मल्टीपल टाइम्स उसको एक्सेस करने की कोशिश करेगा और मल्टीपल रिक्वेस्ट भेज देगा उस पर, राइट। तो क्या होगा कि जो टारगेट सिस्टम होगा वो रिक्वेस्ट से ओवरलोड हो जाएगा और वो उन दोनों में फ़र्क ही नहीं कर पाएगा कि यार किसको मैंने एक्सेस देनी है, कौन सा बंदा जेन्युइन बंदा है जो मेरी सर्विसेज लेना चाह रहा है और कौन सा बंदा जो है मुझे हैक करने के लिए ये करना चाह रहा है। तो फिर क्या होगा कि या तो सिस्टम जो है वो क्रैश कर जाएगा और या जो है आपकी वेबसाइट या सिस्टम जो है वो हैंग हो जाएगा। तो ये आपकी अटैक आ जाती है डिनाइल ऑफ सर्विस अटैक में। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं तो हमारे पास डी डॉस अटैक आ जाती है। ये भी कुछ हम बात कर लें तो डॉस अटैक से ही रेलेवेंट है, लेकिन इसमें क्या है कि हम जो डिफरेंट हम जो मल्टीपल रिक्वेस्ट्स भेजते हैं वो टारगेट पे एक ही लोकेशन से नहीं भेजते, बल्कि डिफरेंट हम सिमल्टेनियसली डिफरेंट वेरियस लोकेशन से हम भेजते हैं। मेल बॉम्बिंग, अब मेल बॉम्बिंग को हम डिनाइल ऑफ सर्विस का नाम भी कह सकते हैं। उसमें क्या होगा कि हम अटैकर के ऊपर जो है ना, अटैकर जो है अब अपने टारगेट के ऊपर मल्टीपल क्वांटिटीज़ में जो है ईमेल्स लॉन्च कर देगा। तो उससे क्या होगा कि रिसीवर जो है ना वो कहेगा कि मुझे ये इतनी सारी ईमेल्स कहाँ से आ गई हैं। तो इसमें क्या होगा कि उसकी मेल जो है उसको वो इजीली एक्सेस कर पाएगा, उसको कॉम्प्रोमाइज़ कर सकता है। अब अगर हम स्पैम की बात कर लेते हैं तो स्पैम में ये है कि अगर आप अपनी ईमेल भी ओपन करके देखते हैं तो वहाँ पर एक ऑप्शन होता है स्पैम। तो अब गूगल की भी अपनी पॉलिसी है कि अगर यार इसमें कोई ऐसी चीज़ है कि जो अनवांटेड है तो वो उसको स्पैम में भेज देता है। उसमें कोई लिंक मौजूद है या कुछ ऐसी जो है अगर यूट्यूब को सही नहीं, गूगल को सही नहीं लगती तो वो उसको स्पैम में भेज देगा। तो इसमें भी क्या अटैकर क्या करेगा, कोई ना कोई आपको लिंक भेजेगा, उसके साथ छोटा सा वायरस जो है वो एम्बेड करके आपको भेजेगा। तो ये सारी चीज़ें आपकी स्पैम के अंदर आ जाती हैं। अब पैकेट स्नैपर की बात कर लेते हैं। तो पैकेट स्नैपर क्या करता है कि एक टूल होता है हमारे पास। अब ये क्या करता है कि नेटवर्क के ऊपर जितना भी डाटा ट्रैवल कर रहा है ना उसको मैनेज कर रहा होता है। अब ये तो दोनों तरीक़ों के लिए यूज़ हो सकता है कि अब अगर वो जो है मैनेजमेंट पर्पसेस के लिए भी एक तो यूज़ हो ही रहा है, लेकिन एक और जो है वो गलत तरीके से इसका भी यूज़ हो सकता है। वो ये है कि जितनी भी नेटवर्क के ऊपर इंफॉर्मेशन मौजूद है वो पैकेट स्निपर के ज़रिए स्टील भी कर सकता है। नेक्स्ट अगर हम बात कर लेते हैं तो हम कहते हैं स्पूफिंग अटैक, राइट। इससे क्या होता है कि हम कहते हैं कि हम आ, कोई ऐसी आईपी एड्रेस उठा लेते हैं कि जिसको आ, हमारा टारगेट है उसको ट्रस्ट करता है, तो उस आईपी एड्रेस के थ्रू हम उसके सिस्टम को एक्सेस करते हैं थ्रू अनऑथराइज्ड एक्सेस। तो ये हमारे पास स्पूफिंग में आ जाता है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं मैन इन द मिडल। इसकी मैंने आपको बेस्ट एग्जांपल दी थी कि अब लेट सपोज आप दो बंदे हैं, वो आपस में कम्युनिकेट कर रहे हैं, लेकिन दरमियान में एक और बंदा भी मौजूद है जो नेटवर्क के पैकेट्स को जो है ना मॉनिटर कर रहा है कॉन्स्टेंटली, और उनको जो है ना कोई ऐसा वक्त आएगा कि उनको वो मॉडिफाई कर देगा। लेट सपोज आपने अगले बंदे को कहा कि क्या हाल है या तुम कैसे हो, तो बंदा उसको जो है ना या कोई उसको अब्यूज़िव लैंग्वेज उसमें ऐड कर देगा या उसको जो है ना कोई हार्श वर्ड्स उसमें ऐड कर देगा और फिर वापस उनको नेटवर्क में एंटर कर देगा। तो जिस बंदे को वो जाएगा तो वो कहेगा यार ये पागल तो नहीं हो गए, कैसी बातें कर रहे हैं मेरे साथ। तो ये आपकी आ जाती है मैन इन द मिडल। तो ये अटैक किस तरह से लॉन्च हो सकता है, जहाँ पर आपने देखा होगा कि जो फ्री वाईफाईज होती है ना वहाँ पर मैन इन द मिडल जो है अटैक बहुत ज़्यादा ईजीली लॉन्च हो सकता है। अब यहाँ पर देखें कि डिफरेंट हमारे पास जो है अटैक रेप्लिकेशन वेक्टर्स हैं, राइट, कि अब जो है अटैक जो है डिफरेंट हमारे पास किस किस तरह के लॉन्च हो सकते हैं। तो अब देखें आईपी स्कैन एंड अटैक। तो अब क्या करना है कि अब कोई इन्फेक्टेड सिस्टम है, राइट, वो क्या करेगा कि आईपी एड्रेसेस को या सर्विस पोर्ट्स को वो स्कैन करेगा, उसमें जितनी भी vulnerabilities होती हैं तो जो हैकर को पता होती हैं उनको स्कैन करेगा। तो ये सारे आपके वेक्टर्स हैं जिनके थ्रू आप देख सकते हो कि यार मेरे जो सिस्टम है वो कॉम्प्रोमाइज़ तो नहीं है, या इन्हीं वेक्टर्स को यूज़ करते हुए अटैकर जो है वो अटैक भी लॉन्च कर सकता है।
अब नेक्स्ट हम डिस्कस कर लेते हैं कि डिनाइल ऑफ सर्विस अटैक। अब ये थोड़ी सी और जो है ना एक्सप्लेनेशन आ गई है डिनाइल ऑफ सर्विस अटैक की। अब उसमें क्या होता है कि ये एक हैकर आता है, वो सिस्टम को कॉम्प्रोमाइज़ करता है, राइट, और फिर वो क्या करता है कि उसी सिस्टम को यूज़ करता है अपने एक और जो उसका टारगेट कंप्यूटर होता है उसको कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए। वो उसको क्या करेगा कि उसको, अ, मल्टीपल रिक्वेस्ट से फ्लड कर देगा, ठीक है। तो अब वो क्या करेगा कि जो दूसरा से सिस्टम जिसको वो कॉम्प्रोमाइज़ करना चाहता है वो उसको हैंडल ही नहीं कर पाएगा। तो उससे क्या होगा कि, अ, या तो वो सिस्टम क्रैश कर जाएगा और या अटैकर जो है उसको कॉम्प्रोमाइज़ कर लेगा ईजिली। नेक्स्ट अटैक आ जाता है हमारे पास आईपी स्पूफिंग अटैक। अब देखें कि यहाँ पर हम कोई ऐसी जो है, अ, आईपी एड्रेस ले लेते हैं जिसको हमारा, अ, जो, अ, हम जिसको टारगेट कर रहे हैं उसको वो ट्रस्ट करता है आईपी एड्रेस को। तो हम क्या करते हैं कि उस आईपी एड्रेस को किसी और आईपी एड्रेस से हम मॉडिफाई कर देते हैं। तो जैसे ही अब हैकर जो है ना, जैसे ही अब हैकर ने उसको मॉडिफाई कर दिया तो जिसको हम टारगेट कर रहे हैं उसने तो सर्विसेज लेनी है इंटरनेट की। तो जैसे ही वो इंटरनेट की सर्विसेज लेने की कोशिश करेगा तो हमने तो अब आईपी पैकेट जो है वो मॉडिफाई कर दिया है, तो ईज़िली जो अटैकर है उसको उसके सिस्टम को कॉम्प्रोमाइज़ कर सकता है विद द स्पूफ्ड या मॉडिफाइड आईपी पैकेट। अब मैन इन द मिडल, अब देखें मैन इन द मिडल हमने कह दिया आपसे कि अब ये एक कंपनी है, कंपनी बी, और ये कंपनी ए है। अब ये इसके साथ कम्युनिकेशन कर रही है, लेकिन ये मैन इन द मिडल आराम से बीच में बैठा हुआ है। जैसे ही इसको अब उसे पता चल गया कि यार ये जो है ना अब मेरे काम की इंफॉर्मेशन ये एक्सचेंज कर रहे हैं, या तो ये इंफॉर्मेशन उठा लेगा वहाँ से और चुप करके निकल जाएगा, और या तो कंपनी ए की इंफॉर्मेशन मॉडिफाई कर देगा यहाँ से और इसको बेच देगा। तो ये बंदा कहेगा कि यार ये तो पता नहीं क्या हो गया इसको, ये पागल हो गया क्या हो गया। तो ये मैन इन द मिडल की एग्जाम्पल है। अब हम बात कर लेते हैं अगर टेक्निकल या हार्डवेयर फेलियर्स और एरर्स की। कुछ टेक्निकल फेलियर्स भी आ सकते हैं जिसमें आपके जो है लेट सपोज़ आपके सिस्टम में कोई फेलियर आ सकता है, कोई सीपीयू का फेलियर आ सकता है, तो ये सारे आपके आ जाते हैं टेक्निकल फेलियर्स में, राइट। नेक्स्ट अगर हम बात कर लेते हैं उसमें मज़ीद अगर टेक्निकल फेलियर्स की बात कर लेते हैं तो अगर हमारे सॉफ्टवेयर या हार्डवेयर दोनों कंबाइन करके उनमें कुछ बग्स आ जाते हैं या कोई एरर्स आ जाते हैं तो वो सारे भी हमारे आ जाते हैं टेक्निकल सॉफ्टवेयर फेलियर्स के अंदर। लेट सपोज़ अगर आप कोई सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हैं और वो यूज़ करते करते उसमें कोई एरर आ गया और वो क्रैश कर गया है तो आपकी इन्फॉर्मेशन सारी उससे डिस्ट्रॉय हो सकती है। तो ये सारे आपके आ जाते हैं टेक्निकल सॉफ्टवेयर फेलियर्स के अंदर।
राइट। तो ये अब नेक्स्ट हम देख लेते हैं कि हमारे पास ये कुछ the deadly sins in software security, ये हमारे पास कुछ सॉफ्टवेयर सिक्योरिटी की बात करी है, टेक्नोलॉजिकल ऑब्सोलेसेंस की बात कर रहे हैं कि अब अगर आपका सिस्टम जो है वो कॉम्प्रोमाइज़ हो गया है तो अब नेक्स्ट बंदा जो है, अब सिस्टम जो है उसकी रिलायबिलिटी और ट्रस्ट वर्दीनेस वो बहुत इम्पेक्ट होगी, क्योंकि आने वाले लोग तो यही कहेंगे ना यार अभी कल जो है ये वाला सिस्टम हमारे पास जो है ये कॉम्प्रोमाइज़ हुआ था, तो अभी हम इसके ऊपर किस तरह से हम इसके ऊपर दोबारा से ट्रस्ट कर सकते हैं, तो वो उसके ऊपर ट्रस्ट नहीं करेंगे तो टेक्नोलॉजी हमारी ऑब्सोलीट हो जाएगी। तो आईटी का जो बहुत इम्पोर्टेंट रोल है वो सिक्योरिटी के अंदर बहुत ज़्यादा ही इम्पोर्टेंट है। तो हमें जो है टेक्नोलॉजी ऑब्सोलेसेंस को भी प्रिवेंट करने के लिए डिफरेंट हमें स्टेप्स लेने चाहिए ताकि लोगों की रिलायबिलिटी और ट्रस्ट वर्दीनेस हमारे सिस्टम पे मेंटेन रहे। नेक्स्ट अगर हम थेफ्ट की बात कर लेते हैं तो इस तरह भी हो सकता है कि कोई जो है ना आपकी आपका सिस्टम जो है वो चोरी करके ले जाए या आपकी यूएसबी चोरी कर ले, हार्ड ड्राइव जो है वो आपकी चोरी कर ले। तो ये सारे जो हैं डाटा को डिस्ट्रॉय करने के लिए या डाटा पे एक्सेस हासिल करने के लिए ये सारे आपके उस पर अटैक्स लॉन्च हो सकते हैं। तो ये था हमारा आज का लेक्चर। आई होप सो आपको समझ में आ गया होगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कीजिए ताकि हमारी हर आने वाली हेल्पफुल वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके।